जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, इस महीने में, इस वर्ष 2020 का आखिरी surygrahan होने वाला है, जो कि 14 दिसंबर की रात्रि में है। ये ग्रहण बहुत ही महत्वपूर्ण होगा क्योंकि ये पूर्ण surygrahan होगा और इस ग्रहण का प्रभाव सभी मानव जाति, पूरी प्रकृति, पूरे संसार में इसका प्रभाव देखने को मिलेगा, क्योंकि सूर्य एक ऐसा ग्रह है जिसको प्रत्यक्ष रूप से देखा जा सकता है और जब सूर्य में ही ग्रहण लग जाए तो उसका प्रभाव पूरी मानव जाति और सभी चीज़ों पर देखने को मिलता है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कुंभ राशि के बारे में कि कुंभ राशि के लोगों के लिए ये ग्रहण कैसा रहेगा, इसका प्रभाव आपके ऊपर कैसा होगा, क्या आपको सावधानी रखनी है, क्या आपको उपाय करने हैं, सभी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी प्रकार की जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। दोस्तों, 14 दिसंबर की रात्रि में ये surygrahan होगा। 14 दिसंबर अमावस्या का दिन है और ये सोमवती अमावस्या है। सोमवती अमावस्या बहुत ही अच्छी मानी जाती है। भगवान शिव का आशीर्वाद इस दिन प्राप्त होता है और सोमवती अमावस्या के दिन ये रात्रि में surygrahan होगा। हालांकि ये जो ग्रहण होगा ये भारत में दिखाई नहीं देगा, लेकिन भारत में नहीं दिखाई देगा, लेकिन इसका ग्रहण तो पूरे विश्व पर देखने को मिलेगा, पूरी दुनिया के विभिन्न देशों पर देखने को मिलेगा, भारत के ऊपर भी देखने को मिलेगा। और इस जो ग्रहण का जो राशि है ये वृश्चिक राशि है। सूर्य वृश्चिक राशि में है, वृश्चिक राशि में ग्रहण होगा, ये मंगल की राशि है। और साथ ही इस ग्रहण के समय कुछ ऐसे संयोग भी बन रहे हैं जो बेहद महत्वपूर्ण हैं। 14 दिसंबर को जो surygrahan होगा, इस ग्रहण के दौरान वृश्चिक राशि में 5 ग्रह एक साथ मौजूद होंगे। सूर्य, चंद्रमा, बुध, शुक्र और केतु, ये 5 ग्रह एक साथ मौजूद होंगे। अब ये जो ग्रहों की दृष्टि है, देखिए ये कई योग बनाएगी, जैसे नीच भंग राजयोग बनेगा इस दौरान। इसके अलावा लक्ष्मी नारायण योग भी बनेगा। तो ऐसे जब योग बनते हैं, बुध शुक्र एक साथ होते हैं, चंद्रमा साथ होते हैं, सूर्य केतु साथ होते हैं, 5 ग्रह ग्रहण के समय एक ही राशि में होना, 2 ग्रह एक मकर राशि में होना, जहाँ शनि और गुरु का, तो ये कई तरह के प्रभाव और अधिक बढ़ा देते हैं। अब किस तरह के प्रभाव कुंभ राशि के लोगों को देखने को मिलेंगे? वृश्चिक राशि 10वां भाव है कुंभ राशि के लिए, तो 10वें भाव में आपके ग्रहण होने वाला है। कर्म के भाव में, पेशे के भाव में आपके लिए ये ग्रहण लगेगा। कुछ ग्रहों का शुभ प्रभाव होगा और कुछ आपको सावधानियां भी रखनी है, कुछ आपको उपाय भी करने हैं। सबसे पहले जानेंगे आपको क्या करना है इस दिन। तो देखिए, भारत में ये ग्रहण नहीं दिखाई देगा तो इसका सूतक काल भी भारत में नहीं लगेगा, जो कि 12 घंटे पहले लगता है।
तो एक तो ग्रहण लगने से पहले आपको अपना खाना पीना सब कुछ ये कर लेना है और उसके बाद जो आपका खाना बचता है, खाने की चीज़ें जो होती हैं, उसमें आपको तुलसी दल डाल देना है। लिक्विड भी आप यूज़ कर सकते हैं। तुलसी दल आप उसमें डाल कर रखें ताकि जो अशुभ किरणें हैं सूर्य की, वो आपके ऊपर, आपके खाने के ऊपर ना हो। घर के अंदर ही रहें, घर के बाहर ना आप ना जाएं। खासतौर से गर्भवती महिलाएं, बूढ़े, इन लोगों को ज़्यादा आप वो करें। जो गर्भवती महिलाएं हैं वो अच्छा खासा ख्याल रखें, बाहर ना निकलें और अपने मंत्र का जप करते रहें। भगवान विष्णु के मंत्र का ओम नमो भगवते वासुदेवाय, सूर्य मंत्र का ओम सूर्याय नमः, इन मंत्र का जप करते रहें। धार्मिक पुस्तक पढ़ सकते हैं। तो ऐसी ऐसी चीज़ों को आप कर सकते हैं। इसके अलावा आपको छुरी, चाकू, ये सुई, इन कैंची, इन चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना है और ना ही आग आपको जलानी है। जो गर्भवती महिलाएं हैं ना ही इनको, इन चीज़ों को आपको अवॉइड करना है। अपने सारे काम आप पहले ही करके रखें। ग्रहण की अवधि के दौरान आप इन कार्यों को ना करें। धार्मिक पुस्तक ज़रूर पढ़ें, मंत्र का जप ज़रूर करें। अपने इष्ट मंत्र का, अपने गुरु मंत्र का जप कर सकते हैं, नहीं तो सूर्य मंत्र और विष्णु मंत्र का जप कर सकते हैं। ये क्या होंगे, ये आपके ऊपर ग्रहण का जो प्रभाव है उसको कम करेंगे, सूर्य को मजबूत करेंगे और मंत्र सिद्ध होगा। सबसे बड़ी चीज़, मंत्र सिद्ध होगा, मंत्र का प्रभाव बहुत अच्छा होगा। इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान आपको ज़रूर रखना है। जब ये ग्रहण समाप्त हो जाएगा, आप सुबह के वक्त उठकर अपने घर को गंगा जल छिड़क कर स्वच्छ करें, घर के मंदिर को स्वच्छ करें गंगा जल छिड़क कर, और अपने स्नान के पानी में भी गंगा जल डालें। स्नान करने के बाद दान पुण्य ज़रूर करें। दान पुण्य करना बहुत उत्तम माना जाता है। ग्रहण के बाद का दान बहुत अच्छा होता है। और दान भी आपको देखिए, कुछ ऐसा दान है जो आपको बहुत अच्छा फल देगा, क्योंकि ये वृश्चिक राशि में ग्रहण लगा है और यहाँ बुध भी बैठे हुए हैं। तो इस दिन जो है, अगर आप दवाइयों का दान करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि ये जो ग्रहण है ये विष और रसायन यानी दवाओं और केमिकल आदि का कार्य करने वाले कार्यों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो इन चीज़ों का दान करना बहुत शुभ माना जाएगा और इन लोगों के लिए भी शुभ माना जाएगा जो इस तरह का काम करते हैं। अब कुंभ राशि के लिए ये जो ग्रहण होगा ये दसम भाव में है, वृश्चिक राशि में। तो पहले तो आपके लिए देखिए, आपके राशि के स्वामी और गुरु के साथ मिलकर नीचभंग राजयोग बना है। उसके बाद जो लक्ष्मी नारायण योग है दसवें भाव में, इसका प्रभाव आपको जरूर देखने को मिलेगा। और प्रभाव ये होगा कि धन से जुड़े हुए कोई कार्य आपके रुकेंगे नहीं, धन से जुड़े, धन की वजह से कोई कार्य नहीं रुकेंगे। जो धन आना है वो आएगा, उसमें कोई देरी नहीं होगी। धन की प्राप्ति का योग भी आपके लिए बना हुआ है। और इन दिनों में आप काफ़ी थकान भी महसूस कर सकते हैं। कामकाज ज़्यादा रहेगा, कामकाज ज़्यादा की वजह से थकान भी हो सकती है, लेकिन अपने सभी कामों को आप समय से निपटाएंगे, समय से पूरा भी कर पाएंगे।
बुध, शुक्र, सूर्य और केतु। केतु की वजह से आपको थोड़ी परेशानी हो सकती है, स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। और अगर पहले से स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानी है तो आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखें। छोटी मोटी परेशानी है तो भी आप उसका समय पर ट्रीटमेंट लें, बीमारी बढ़ाएं नहीं, ट्रीटमेंट आप लें। स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखना है। पारिवारिक जीवन के लिए समय अनुकूल रहेगा। जीवन साथी के लिए समय अनुकूल रहेगा। प्रेम संबंध में ध्यान रखना है, किसी तीसरे की वजह से कुछ परेशानी हो सकती है। जो बैंकिंग से जुड़े लोग हैं, जो कृषि से जुड़े लोग हैं, किसान, जमीनी किसी काम से जुड़े लोग हैं, उनके लिए समय अनुकूल रहेगा। लेकिन अगर विश्व की देखें तो यहाँ कुछ आंदोलन जो चल रहे हैं वो ज़्यादा मुश्किलें बढ़ा सकते हैं। लेकिन कुंभ राशि के लोगों के लिए ये समय काफ़ी अच्छा है। जो बैंकिंग से, बैंकिंग संगठनों से जुड़े हैं उनके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। अच्छा, गुरु का प्रभाव आपके लिए बहुत अच्छा होगा। यहाँ गुरु आपके लिए धन बढ़ाने का काम करेंगे, धन को बढ़ाएंगे आपके लिए। तो ऐसी स्थितियाँ भी आपके लिए देखिए बन रही हैं कि आप जो कार्य करेंगे उसमें आपको अच्छे लाभ देखने को मिल सकते हैं, बहुत अच्छा रहेगा। इन पांच ग्रहों का प्रभाव अच्छा है, बस केतु आपके लिए थोड़ा सा स्वास्थ्य संबंधी परेशानी दे रहा है। बाकी कामकाज में भी तेजी होगी, काम में आपका मन भी लगेगा, विद्यार्थी भी अपनी पढ़ाई पर फोकस करते दिखाई देंगे, आपकी एकाग्रता भी बढ़ेगी, तो उनके लिए भी अच्छा है। धार्मिक आपकी दृष्टि होगी और धार्मिक दृष्टि से आप अपने चारों तरफ की जो नकारात्मक शक्तियां हैं उनको आप बेअसर कर पाएंगे। हालांकि इन दिनों में कोई शुभ कार्य और मांगलिक कार्य नहीं किया जाता है और पति पत्नी के बीच संबंध बहुत अच्छे होंगे आप दोनों के लिए। इसके साथ ही कुंभ राशि के लोगों के लिए इस समय खर्चे भी हो सकते हैं, अचानक से कुछ खर्चे में वृद्धि भी देखी जा सकती है। तो आपको अपने खर्चों पर अगर नियंत्रण रखेंगे तो आमदनी में कोई कमी नहीं होगी। खर्चे होते हैं तो थोड़ा आमदनी को गिरावट कर सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके।